So hello guys, welcome to Govt.prepdesk. Today I bring a very decent job for you, जहाँ पे आपको पे आउट बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको अलाउंसेस बहुत ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे, जहाँ पे आपको इस कंपनी के बेनिफिट जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे। और इन सारी चीज़ों को देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि कोई भी कैंडिडेट ऐसा बचेगा जो इसके फॉर्म को अप्लाई ना करे। ये जॉब अपडेट जो निकल के आ रही है वो आ रही है B E M L Bharat earth movers limited की तरफ से, जो कि एक psu सरकारी कंपनी है। यहाँ पे बल्क में हायरिंग हो रही है और यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है वो आ रही है Diploma वाले कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने अपना Diploma कंप्लीट कर रखा है, उन लोगों के लिए जिन्होंने अपने ITI कंप्लीट कर रखा है, उन लोग जिन्होंने अपना Nursing कोर्स कंप्लीट कर रखा है, उन लोगों के लिए यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग जॉब अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है। अब जो इस क्वालिफिकेशन से बिलोंग नहीं करते हैं वो बिल्कुल नाराज ना हो। मैं आई बटन में एक वीडियो अटैच कर रहा हूँ जहाँ पे अगर आप 10th pass हो आपको एक जॉब मिल जाएगी, 12th पास हो आपको एक जॉब मिल जाएगी, अगर आपको data entry work from home चाहिए तो भी आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा, और अगर आपको पार्ट टाइम वर्क करना है तो भी वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। सो अगर आप वीडियो को छोड़ के जा रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करके जाएं और जो बचे हुए कैंडिडेट्स हैं वो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। डिटेल में हम एक एक चीज़ सारी डिस्कस करेंगे कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए, कितने मार्क्स आपके ITI या Diploma में कंप्लीट होने चाहिए, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, इन सारी चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आप कीजिए इस वीडियो को लाइक और इसी के साथ आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो वेलकम बैक गाइस, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्ट चलते हैं नोटिफिकेशन के ऊपर। जैसा स्क्रीन पे देख सकते हैं, BEML की तरफ से एक जॉब नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है जहाँ पे हायरिंग कर रहे हैं ग्रुप सी पोस्ट के लिए। और सबसे पहले बात कर लेते हैं किन किस डोमेन्स में आप आपकी जॉब निकली हुई है। सबसे पहले बात करते हैं Diploma कैंडिडेट्स के लिए, तो diploma trainee in mechanical, diploma trainee in electrical. अगर आपने Diploma इलेक्ट्रिकल और अपना मैकेनिकल में कंप्लीट कर रखा है तो आप यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसीज भी यहाँ पे बहुत ही अच्छी निकली हुई है, 52 मैकेनिकल में और 27 इलेक्ट्रिकल में यहाँ पे आपकी वैकेंसीज निकली हुई है। इसके अलावा जिन्होंने अपना सिविल में भी Diploma कंप्लीट कर रखा है वो भी यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं ITI कैंडिडेट्स की, तो जिन्होंने अपना मैकेनिस्ट टर्नर में अपना ITI कंप्लीट कर रखा है वो यहाँ पे इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं स्टाफ नर्स की, तो जिन्होंने अपना Nursing कोर्स कंप्लीट कर रखा है वो यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा बात कर लेते हैं कि कितना क्वालिफिकेशन परसेंटेज आपके पास यहाँ पे होना चाहिए तब जाके आप इसको फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जिन लोगों ने Diploma कंप्लीट कर रखा है विद 60% वो यहाँ पे इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। Same for ITI candidate, same for nursing candidates. इसके अलावा बात करते हैं जो ITI कैंडिडेट्स हैं उनकी यहाँ पे अप्रेंटिस कंप्लीट होनी चाहिए। अब मैं प्रीवियसली बहुत सारी वीडियोस ऐसे लेके आया था ITI कैंडिडेट्स के लिए जिनके लिए अप्रेंटिसशिप यहाँ पे निकली हुई थी, तो अगर उन्हें अप्रेंटिसशिप यहाँ पे अपनी कंप्लीट करी होगी 6 मंथ्स की या 1 ईयर की, तो वहाँ पे इसको जॉब को अप्लाई करते तो उनको एक्स्ट्रा प्रेफरेंस देखने को मिलेगी। अगर उन्होंने नहीं भी करी हुई है तो ऐसा नहीं कि उनको यहाँ पे जॉब ही ऑफर नहीं करेंगे, अगर आपने करी हुई है तो एक्स्ट्रा प्रेफरेंस यहाँ पे जरूर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा बात कर लेते हैं यहाँ पे पे स्केल की, तो यहाँ पे आपकी सैलरी जो रहने वाली है Diploma वाले कैंडिडेट्स की वो 23,910 से स्टार्ट होकर 85,570 तक जा सकती है। इसके अलावा बात करते हैं ITI वाले कैंडिडेट्स की, तो 16,900 से लेकर 60,000 तक सैलरी यहाँ पे आपकी जा सकती है। और बात करते हैं Nursing वाले कैंडिडेट्स की, तो 18,780 से लेकर 67,390 सैलरी यहाँ पे आपकी हो सकती है। इसके अलावा जो हमारे S C S T category से बिलोंग करते हैं उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे 5% का रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा इनके स्कोर मार्क्स में। मतलब यहाँ पे अगर उनकी 55% यहाँ पे आ रखे तो भी वो यहाँ पे इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।
अब बात करते हैं यहाँ पे एज लिमिट की, तो आपकी एज लिमिट यहाँ पे मैक्सिमम 28 ईयर्स होनी चाहिए और अगर यहाँ पे S C S T category से बिलोंग करते हो तो आपको आपको एक्स्ट्रा एज इलेक्शन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे आपकी ट्रेनिंग की, कॉन्ट्रैक्ट की, और यहाँ पे आपकी ये जॉब परमानेंट रहेगी या नहीं रहेगी। आपके यहाँ पे एक साल यहाँ पे ट्रेनिंग चलेगी, जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी एक साल की, उसके बाद यहाँ पे आपको दो साल की प्रोबेशन पीरियड पे रखा जाएगा और उस दो साल कंप्लीट होने के बाद बी एम एल यहाँ पे चेक करेगा कि आपकी परफॉर्मेंस इन बिटवीन कितनी अच्छी रही है और उसी परफॉर्मेंस के बेसिस पे यहाँ पे आपको परमानेंट एम्प्लॉय की तरह यहाँ पे हायर किया जाएगा। और इससे पहले अगर आपकी परफॉर्मेंस खराब रही, आप ऑफिस टाइम से नहीं आते हो, काम करने में ज्यादा नखरे दिखाते हो और अगर इस तरीके का आपको कुछ बिहेवियर रहता है तो यहाँ पे आपको बी एम एल यहाँ पे पहले भी निकाल सकता है और आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपको परमानेंट एम्प्लॉय की तरह हायर नहीं करेगा। सो इन सारी चीज़ों को आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा। सेम क्राइटेरिया यहाँ पे आप ITI वालों के लिए अप्लाई होता है, सेम यहाँ पे स्टाफ नर्स के लिए काउंट होता है। एंड अब बात कर लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्शन प्रोसेस की। तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस आपका मेजर वेरी करेगा एक स्टेज के ऊपर, जो कि आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहने वाला है, जिसमें आपके सब्जेक्ट होने वाले हैं reasoning ability, general awareness, English language और आपके ट्रेड से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होते हैं वो आपसे यहाँ पे पूछे जाएंगे। इसके अलावा ज्यादा कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ उन्होंने नहीं बताई हुई कि कितने मार्क्स का एग्जाम होगा, नेगेटिव मार्किंग होगी नहीं होगी, ये सारी चीजें उन्होंने नहीं बताई हुई है। बट मैं ट्राई करूंगा, आप मुझे कमेंट करके बता, मैं इसके लिए डिटेल एक वीडियो लेके आऊंगा आपके लिए, किस टाइप का यहाँ पे एग्जाम होगा, क्या आपका सिलेबस होगा, इंटरव्यू होगा नहीं होगा, ये सारी चीजें मैं आपको उस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। बस आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। इसके अलावा बात कर लेते हैं कि ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आप किस किस सिटी में यहाँ पे होने वाला है। आपका ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहेगा दिल्ली में, कोलकाता में, मुंबई में। इन मेजर चार सिटीज में आपका ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है। और अब बात करते हैं कि आपको इसके फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है। इसका फॉर्म आपको ऑनलाइन फिल करना है और जैसे कि आप देख सकते हो क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए होंगी। आपको टेंथ की मार्कशीट चाहिए होगी, ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिए होगी, अपनी डिग्री, Diploma, ITI जो भी आपने कंप्लीट करा उसका आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट चाहिए होगा। इसके अलावा अलॉन्ग विद आपको अगर S C S T category से बिलोंग करते हो तो उसका आपको सर्टिफिकेट होना चाहिए। कोई आपके पास प्रीवियस एक्सपीरियंस है तो वो आप उसको अटैच करना चाहते हैं तो आपके पास रिवीलिंग लेटर होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। प्लस यहाँ पे आपका डिटेल में यहाँ पे रिज्यूम होना चाहिए। अब रिज्यूम आप डिटेल में कैसे बिल्ड कर सकते हो उसके लिए भी मैंने एक आई बटन में वीडियो अटैच किया हुआ है, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं कि आप अपने रिज्यूम को बेहतर कैसे बनाएं। सो वो वीडियो आप जरूर देखना, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आप डिटेल में रिज्यूम इतना अच्छा बना सकते हो। उसके अलावा अलॉन्ग विद ये जो डॉक्यूमेंट्स आप रिसेंट फोटोग्राफ देख सकते हो, सिग्नेचर देख सकते हो, कास्ट सर्टिफिकेट, ये सारे किस रेजोल्यूशन में आपको अपलोड करना है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है, तो उन्हीं रेजोल्यूशन में वो सारी चीज़ों को अपलोड करना और अपलोड करने के बाद उस कॉपी को अपने पास जरूर रखना। सो ये था इस बी एम एल का पूरा नोटिफिकेशन। अगर आपको इस नोटिफिकेशन रिगार्डिंग कोई भी डाउट है कमेंट करके जरूर बताएं। और मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि इस फॉर्म को जो diploma candidates, ITI candidates है वो ज़रूर फिल करें, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी है। क्योंकि इस टाइप की जॉब अपॉर्चुनिटी में यहाँ पे कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा कम होता है और रिजल्ट आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे हंड्रेड बंदों ने यहाँ पे इसके फॉर्म को अप्लाई करा है तो यहाँ पे एट्टी बंदों की भर्ती यहाँ पे हो ही जाती है और यहाँ पे इसके रिजल्ट बहुत ही जल्दी निकल के आते हैं। जैसे कि आप इसके एग्जाम की बात करते हैं तो इसका एग्जाम यहाँ पे एक दिसंबर दो हज़ार तेईस को यहाँ पे होने वाला है। ये टेंटेटिव डेट है, बट यहाँ पे इससे ज़्यादा एक्सटेंड नहीं होती है। बी एम एल का यहाँ पे प्रीवियस ईयर्स में यही क्राइटेरिया रहा है कि वो ज़्यादा लेट नहीं करते हैं। इसके अलावा गाइस मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सरकारी जॉब अपडेट्स का। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।